नमस्कार दोस्तों, झारखंड मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। रांची समेत झारखंड के विभिन्न इलाकों पर भारी मौसम में बदलाव, तो कई जगहों पर बरसात की गतिविधियां कब शुरू होगी, फिर से कब आपके यहां पर भारी बरसात होगी, एकदम सही जानकारी, सटीक जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। अगर आप भी लोहरदगा, लातेहार, कोडरमा, खूंटी, जामताड़ा, हजारीबाग, गुमला, गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, धनबाद, देवघर, बोकारो, चतरा, सिमडेगा, खरसावां, सरायकेला, साहिबगंज, रांची, रामगढ़, पलामू, पाकुड़ समेत किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते हैं पूरे के पूरे झारखंड के, तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप झारखंड के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों, मौसम विभाग की मिली लेटेस्ट और ताजा जानकारी के मुताबिक फिर से बदलेगा मौसम झारखंड में। अगले 24 घंटों के दौरान कुछ इलाकों पर मानसून सक्रिय तो कुछ इलाकों पर बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। ताजा लेटेस्ट जानकारी के मुताबिक यहां पर बताया जा रहा है कि झारखंड के कई जिलों में मानसून की गति थोड़ी धीमी हुई है, लेकिन संताल में मानसून सक्रिय है और इसी कारण संताल के जिलों में दोस्तों अच्छी बरसात हुई है। साहिबगंज के राजमहल में यहां पर एक मिलीमीटर से अधिक बरसात हुई है। जमुआ के 80 मिलीमीटर बरसात आसपास दर्ज की गई। संताल परगना के अन्य स्थानों पर भी दोस्तों बरसात की गतिविधियां जारी। मौसम विभाग की माने तो यहां पर पूरे झारखंड में फिर से बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। अगले 24 घंटों के बाद मानसून की सक्रियता में तेजी आएगी। रांची समेत कई जगहों पर दोस्तों अच्छी बरसात होगी। तो बताया जा रहा है कि यहां पर सात और आठ जुलाई तक राज्य भर में जो है बारिश का पूर्वानुमान है। रांची मौसम विभाग के मुताबिक बताया जा रहा है कि पूरे रांची समेत पूरे राज्य में चौबीस घंटे के बाद मानसून सक्रिय रह सकता है। इसके बाद राज्य के कई हिस्सों में बरसात होगी और यहां पर तीन और चार जुलाई को दोस्तों कहीं कहीं पर भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। गौरतलब यह है कि दो दिन के विराम के बाद अब राज्य भर में बरसात फिर से शुरू होगी और विभिन्न इलाकों पर बरसाती गतिविधियां देखने को मिलेगी। झारखंड में दोस्तों बताया जा रहा है कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान झारखंड में मानसून बरसा है। राजमहल में दोस्तों यहां पर एक मिलीमीटर बरसात दर्ज की गई है। साहिबगंज, गोड्डा, दुमका, पाकुड़ में कहीं कहीं पर भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। राज्य में पिछले चौबीस घंटों के दौरान दोस्तों जमुआ में उनसत्तर मिलीमीटर और यहां पर पत्थरगामा में छियालीस पॉइंट दो मिलीमीटर, खल्लारी में इकतालीस पॉइंट इकतीस पॉइंट दो मिलीमीटर, हजारीबाग में चौबीस, गढ़वा में अठारह, डाल्टनगंज में दस पॉइंट छह, रामगढ़ में आठ बारिश रिकॉर्ड जो है मिलीमीटर में दर्ज की गई है। मौसम विभाग झारखंड के मुताबिक मेघ गर्जना और वज्रपात के साथ आंधी आने की संभावना और यहां पर कई जगहों पर बिजली के खंभे और पेड़ के नीचे बिल्कुल भी शरण नहीं लेने की जो है मौसम विभाग ने सलाह दी है। मौसम विभाग की मिली ताजा जानकारी के मुताबिक इन जिलों पर दोस्तों होगा असर। पाकुड़, साहिबगंज, देवघर, दुमका, गोड्डा, चतरा, कोडरमा, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, लातेहार जिले के कुछ भागों पर इसका असर देखने को मिल सकता है और मौसम में बदलाव के साथ यहां पर पूरे झारखंड में मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव आते हुए नजर आएगा। कुछ इलाकों पर दोस्तों झारखंड में बरसात को लेकर अलर्ट है और चौबीस घंटों के दौरान, जी हां दोस्तों, अगले चौबीस घंटों के दौरान तेजी से सक्रियता आ जाएगी और कुछ दिन ज्यादा बरसात होने के बाद यहां पर दोस्तों जो है थोड़ा सा जो है मानसून धीरे पड़ गया। दो दिनों के दो से तीन दिन के बाद विराम के बाद अब राज्य भर में फिर से बरसात होगी, यानी पूरे झारखंड में मौसम में परिवर्तन होगा। बरसात की गतिविधि अगले चौबीस घंटों के दौरान शुरू हो सकती है, जिसके कारण कई जगहों पर बरसात होगी।
वही दोस्तों झारखंड मौसम विभाग की माने तो 4 जुलाई के बाद काले बादल छाए रहेंगे, झमाझम बरसात होगी। रांची मौसम विभाग ने बताया पूरे राज्य में 24 घंटे के बाद मानसून सक्रिय हो सकता है और झारखंड के कई इलाकों पर 6 से लेकर 15 जुलाई तक भारी बरसात होगी। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के दौरान दोस्तों विभिन्न इलाकों पर साहिबगंज, गोड्डा, दुमका और पाकुड़ में कहीं कहीं पर भारी बरसात को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम में बदलाव होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ झारखंड के विभिन्न इलाकों पर मौसम बदल सकता है। वही दोस्तों रांची समेत कई जगहों पर मानसून की गति थोड़े दिन धीमे पड़ी थी, जिसके कारण दोस्तों लोगों को जो है गर्मी पड़ने लगने शुरू हो गई थी। लेकिन अब झारखंड में अलग अलग हाल देखने को मिलेगा, मौसम में बदलाव होगा। कुछ इलाकों पर बादलों की वजह रहेगी तो कुछ इलाकों पर छह से लेकर पंद्रह जुलाई के बीच में भारी बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बरसात होगा। चार जुलाई से पूरे झारखंड में मानसून सक्रिय होने के साथ जैसे जैसे मानसून की सक्रियता बढ़ेगी, किसानों की रोपाई के लिए दोस्तों उतना ही लाभ मिलेगा और मानसून चार जुलाई से सक्रिय हो जाएगा और सात से आठ जुलाई तक राज्य भर में फैल जाएगा और भारी मौसम में बदलाव के साथ बरसात की गतिविधियां जारी रहने और उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। अगर आप भी झारखंड में रहते हैं तो कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। अब दोस्तों यहाँ पर एक एक जिले की बात करें तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर लोहरदगा में रात के समय चौबीस पच्चीस, दिन में तीस इकतीस, पूरे चार से पांच दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ बरसात की गतिविधि अगले चौबीस घंटों के दौरान शुरू हो सकती है। लातेहार की बात करें तो लातेहार में दोस्तों पूरे सात दिन अच्छी बरसात होगी, रात के समय छब्बीस सत्ताईस तो दिन में तीस इकतीस, यहाँ पर मंगलवार बुधवार को अच्छी बरसात हो सकती है, बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ बरसात की गतिविधियां जारी रहने के आसार है। यहाँ पर कोडरमा में तीन दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ बरसात की गतिविधियां जारी रहने और कुछ इलाकों पर अच्छी खासी बरसात के साथ मौसम बदल सकता है। खूंटी में दोस्तों पूरे सात दिन अच्छी बरसात हो सकती है, बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा और भारी बरसात की गतिविधियों के साथ बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन होने और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार भी जताए जा रहे हैं। जामताड़ा में अगले सात दिन तक भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ बरसात की गतिविधियां जारी रहने और मौसम में हलचल होने और उतार चढ़ाव जारी रहने के संकेत है। हजारीबाग में पूरे चार से पांच दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ बदलाव होने और उतार चढ़ाव जारी रहने के संकेत भी जताए जा रहे हैं। यहाँ पर मौसम विभाग की माने तो विभिन्न इलाकों पर गुमला में मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाएं चलेगी, मौसम में परिवर्तन और बरसाती गतिविधियां जारी रहेगा। वही दोस्तों यहाँ पर गोड्डा में पूरे सात दिन अच्छी खासी बरसात, जिसमें चार दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव के साथ भारी बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। यहाँ पर गिरिडीह की बात करें तो चार से पांच दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और भारी बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि विभिन्न इलाकों पर गढ़वा में पूरे सात दिन छिटपुट, जिसमें बुधवार को भारी बरसात और बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। पूर्वी सिंहभूम की बात करें तो तीन दिन बादलों की आवाजाही जारी रहेगी और यहाँ पर मौसम में बदलाव होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार को भारी बरसात हो सकती है, बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ बदलाव होगा और कोई जगहों पर बरसाती गतिविधियां जारी रहने के आसार है। दुमका में अगले सात दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। चार से पांच दिन भारी बरसात होने, बिजली चमकने, मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और कुछ इलाकों पर भारी बरसात की गतिविधियां जारी रहने के आसार है। धनबाद में अगले सात दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। भारी बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम ठंडा सोना रहने और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ मौसम में बदलाव आने और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन होते हुए नजर आएगा। देवघर में दोस्तों आज छिटपुट मंगलवार बुधवार से गुरुवार से भारी बरसात होगी। मंगलवार को भारी बरसात के साथ बिजली चमक सकती है और फिर दोस्तों गुरुवार शुक्रवार से फिर से बरसाती गतिविधियों में इजाफा और बरसात होने, बिजली चमकने, मौसम में बदलाव आने के संकेत है। बोकारो में चार दिन तक भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और भारी बरसात की गतिविधियों के साथ बिजली चमक सकती है। चतरा में अगले चार दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। सिमडेगा में अगले चार दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन और गुरुवार शुक्रवार को भारी बरसात होगी और मौसम में परिवर्तन होगा। वही दोस्तों अगर आप भी सिमडेगा में रहते हैं तो कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। और खरसावां की बात किया तो खरसावां में रात के समय छब्बीस सत्ताईस, दिन के समय तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा। दो दिन छिटपुट और गुरुवार शुक्रवार शनिवार से भारी मौसम में बदलाव के साथ अच्छी बरसात होगी और गुरुवार से फिर मानसून सक्रिय होने के साथ भारी बरसात, बिजली चमकने, मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम बदलेगा और विभिन्न इलाकों पर बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा। तो कई इलाकों पर मौसम ठंडा सोना रहेगा। सरायकेला में तीन दिन छिटपुट, गुरुवार शुक्रवार को भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। भारी बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम बदलेगा तो कई इलाकों पर बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा। मौसम में ठंडक, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बरसात की गतिविधियां जारी रहने के साथ मौसम में बदलाव होते हुए नजर आएगा। साहिबगंज में अगले चार से पांच दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा और यहाँ पर देख सकते हैं अधिकतम तापमान और न्यूनतम तापमान में उतार चढ़ाव जारी है। तीस के नीचे दोस्तों अधिकतम तापमान आने के साथ ही यहाँ पर मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को भारी बरसात, बिजली चमकने, मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और कुछ इलाकों पर भारी बरसात होगी तो कई जगहों पर बिजली चमकने के साथ मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। राजधानी रांची की बात करें तो राजधानी रांची का मौसम बदल सकता है। रात के समय चौबीस पच्चीस तो दिन के समय तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और भारी बरसात की गतिविधियों के साथ बिजली चमकने, मौसम में बदलाव होने और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ मौसम में बदलाव आने के संकेत जताए जा रहे हैं और विभिन्न इलाकों पर बरसात हो रही है तो कुछ इलाकों पर तेज बरसात होने के आसार है। रामगढ़ की बात करें तो रामगढ़ में इस समय बरसात हो रही है, उतार चढ़ाव जारी है। अगले चौबीस घंटों के दौरान और भी ज्यादा भारी बरसात होने, बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन होने, उतार चढ़ाव जारी और कुछ इलाकों पर भारी बरसात की गतिविधियों के साथ बिजली चमक सकती है तो कुछ इलाकों पर बरसाती गतिविधियां जारी रहने और मौसम में ठंडक और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। वही दोस्तों पलामू की बात करें तो पलामू में अगले तीन दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मौसम में परिवर्तन होगा, मंगलवार बुधवार को भारी बरसात होगी, मौसम में बदलाव होगा, बिजली चमक सकती है, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ बदलाव तो कुछ इलाकों पर भारी बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा। मौसम ठंडा सोना रह सकता है, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ बदलाव और मंगलवार बुधवार को भारी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। पाकुड़ की बात करें तो पाकुड़ में अगले पांच दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और पांच दिनों तक भारी बरसात की गतिविधियां जारी रहने, मौसम में हलचल होने, उतार चढ़ाव जारी रहने और तेज हवाओं के साथ बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा और अनेक इलाकों पर मौसम ठंडा सोना रहने के आसार भी जताए जा रहे हैं। तो ये था पूरे के पूरे झारखंड का मौसमी सिस्टम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और आप झारखंड के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना।